हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं जो पंजाब किंग्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच में मैच चल रहा है, उस मैच में कैसे एक बेहद ही कमाल का और रोमांचक मोमेंट देखने को मिला है। जी हां, आपको बता दें, अभी हाल ही में फेबियन एलन यानी कि पंजाब किंग्स के बेहद ही खतरनाक खिलाड़ी ने एक ऐसा कैच पकड़ा है जिसकी चारों तरफ बहुत ही ज़्यादा तारीफ हो रही है और ये कैच यकीनन बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहा और इंटरेस्टिंग इतना था कि इस कैच के लिए डिसीजन देने के लिए थर्ड अंपायर को भी बीच में सम्मिलित किया गया था। तो इसलिए आप सभी हमारी इस वीडियो को बेहद ही ध्यान से और अंत तक देखिएगा। जी हाँ, दरअसल बात तब की है दोस्तों जब अर्शदीप सिंह गेंदबाजी करा रहे थे और दूसरी तरफ लियाम लिविंगस्टोन बैटिंग कर रहे थे और उसी टाइम पर हमें ये देखने को मिला जब 11 ओवर की दो गेंद हो चुकी थी और तीसरी गेंद जैसे ही अर्शदीप सिंह ने फेंका तो लिविंगस्टोन ने एक बहुत ही तेज शॉट खेलने की कोशिश की, लेकिन गेंद सीधे गई फेबियन एलन के पास और फेबियन एलन बाउंड्री से थोड़ा आगे खड़े थे और उन्होंने अपनी तरफ गेंद को आता देख दौड़ लगाई और उन्होंने गेंद को हवा में उछलकर बेहद ही शानदार तरीके से ये कैच लपक लिया। जी हाँ, ये कैच इतना खूबसूरत था कि एक बार को तो विश्वास ही नहीं हुआ कि कैच पकड़ लिया गया है और अंपायर भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन थे और उनको भी कुछ समझ में नहीं आया कि रियल में ये कैच हुआ है या फिर कैच छूट गया है। इसके बाद फैसला जो था वो थर्ड अंपायर की तरफ भेजा गया। थर्ड अंपायर ने इस कैच को हर कैमरे की तरफ से देखा, हर एंगल से देखा और तब जाकर के पता चला कि फेबियन एलन ने जो कैच पकड़ा है वो बेहद ही ज़्यादा शानदार है। और फिर क्या था, बड़ी स्क्रीन पर साफ साफ लिखा हुआ था बड़े शब्दों में आउट। और यहाँ से राजस्थान रॉयल्स की टीम जो कि बहुत ही अच्छी कंडीशन में थी लगातार नीचे जाने लग गई थी। और तो और मैं आपको बता दूं कि फेबियन एलन की खूब तारीफ भी हुई और इसके बाद इस कैच के साथ ही लिविंगस्टोन को बाहर जाना पड़ा और लिविंगस्टोन की ये खतरनाक पारी यहीं पर ही समाप्त हो गई। दोस्तों, बात करें अगर मैच की तो हमने मैच में ये देखा कि किस तरह से राजस्थान रॉयल्स ने बेहद ही धांसू पारी खेलते हुए एक रन का टारगेट सेट कर दिया है, जिसमें हमें ये देखने को मिला है कि संजू सैमसन तो फ्लॉप रहे, लेकिन यशस्वी जायसवाल, इवन लुइस और इसके अलावा कई सारे और भी खतरनाक प्लेयर थे जिन्होंने बेहद ही शानदार पारी खेली है। और खास करके लोमरोर ने 17 गेंदों पर जो तिरालीस रनों की पारी खेली है वो यादगार पारी है। और निश्चित तौर पर राजस्थान और पंजाब के बीच में जो मुकाबला है ये कांटे की टक्कर वाला आपको देखने को मिलेगा और पंजाब को संभल कर खेलना होगा, तब जाकर के पंजाब को ये जीत मिलेगी। तो आप हमें कमेंट करके बताइए ना कौन सी टीम आपके हिसाब से जीतने वाली है। साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।